ट्रैक्टर में कंपनी फिटेड आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाता है, जो बाकी ट्रैक्टर के मुकाबला इस ट्रैक्टर में सबसे ज़्यादा डिजिटल टाइप के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलते हैं, जो 12 तरह के इन्फॉर्मेशन आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पर देखने को मिल जाता है। ट्रैक्टर की अगर four wheel drive turning radiation की बात करेंगे तो महिंद्रा ने उनचालीस सेगमेंट में पहला ऐसा ट्रैक्टर लॉन्च किया है, जो टर्निंग रेडिएशन इस ट्रैक्टर को सबसे ज़्यादा देखने को मिल जाता है। इसकी अगर हम बात करेंगे पीटीओ पावर की तो महिंद्रा भारत ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज में उनचालीस एचपी सेगमेंट में छत्तीस एचपी का पहला बार ये पीटीओ पावर वाला ट्रैक्टर लॉन्च कर दिया। और वही ट्रैक्टर में सबसे अगर मजबूती की बात करेंगे तो ईपीआई यानी ड्राइव रिडक्शन आपको रियर एक्सल मिल जाते हैं, जो ये सबसे मजबूत कंपनी फिटेड इसमें लगे हुए हैं। जो ये इंडिया में पहला ऐसा उनचालीस एचपी सेगमेंट ट्रैक्टर में ईपीआई रिडक्शन वाला आपको रियर एक्सल देखने को मिल जाता है। इस ट्रैक्टर की अगर आप टॉपलिंग की बात करेंगे तो fully automatically depth and draft controller bar के साथ वन पॉइंट लिंकेज मिल जाते हैं। और इसमें पंप की अगर हम बात करेंगे तो इसमें टेंडम पंप मिल जाते हैं जो पर मिनट के हिसाब से तीस आर फ्लो करने में ये सक्षम है और ज़्यादा बेहतर ऑयल फिल्ट्रेशन करने के लिए बेस्ट है और लिफ्टिंग कैपेसिटी को और इनहेंस कर देता है, जो इस श्रेणी में सबसे ज़्यादा दिए दिए गए हैं। दोस्तों, इस ट्रैक्टर की अगर हम सबसे बेस्ट फीचर्स की अगर बात करेंगे तो इंडियन ट्रैक्टर में फोर व्हील ड्राइव में उनचालीस एचपी सेगमेंट का ट्रैक्टर पर आज मैं रिव्यू तैयार कर रहे हैं। तो सब लोगों को नमस्कार। दोस्तों, आज की एक नई शानदार फ्रेश वीडियो में स्वागत है। आज हम ऐसे ट्रैक्टर पर रिव्यू कर रहे हैं जैसे कि उनचालीस एचपी सेगमेंट में किस तरह के डिफरेंट फीचर्स महिंद्रा द्वारा किए गए हैं। सबसे पहले इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे तो एमपी प्लाउ डोजर जैसे संयंत्र को टच करने के लिए कंपनी पहले से ही होल करके देती है, जो किसान को समस्या का सामना न करना पड़े। जैसे कि आप जेसीबी और किसी भी यंत्र को पहले से प्रोविजनल करा के इसमें ले सकते हैं। इसकी अगर हम बात करेंगे पावर स्टीयरिंग की तो सिंगल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिल जाता है और साथ में प्रोटेक्शन कंपनी लगा कर देती है, जो ये कदवा के समय में आपको ये इस पर पानी ना पड़े और इसमें बेहतर देर तक ये टिकाऊ बनी रहे। इसकी अगर आगे से हम बात करेंगे तो straight forward non adjustable type में आपको ये तो नहीं, लेकिन इसमें रियल एक्सल टाइप में आपको फ्रंट एक्सल देखने को मिल जाता है, जो ये कादवा और मचुआ करते टाइम आपको ये सबसे ज़्यादा साथ देने वाला है, जो इस ट्रैक्टर में सबसे ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस दिए गए हैं। आगे की अगर हम फ्रंट बम्पर की बात करेंगे तो पचहत्तर के जी के फ्रंट बम्पर लगे होते हैं, जो ये ज़मीन में पकड़ कर चलने के लिए सबसे बेस्ट ये टेक्नोलॉजी वाला बम्पर लगाया गया है। इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर महिंद्रा ने एक अलग बदलाव कर दिया, जो बॉस का सिंगल you diesel filter लगा कर देती है, जबकि सीधे किसानों के खाते में एक सौ छह रुपये का बचत होता है और 12 वोल्ट 2 किलो वाट के सेल्फ स्टार्टर मोटर देखने को मिल जाता है।
इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे एयर क्लीनर की तो dry type dual element dry type air cleaner मिल जाते हैं, जो ये चौक सेंस के साथ आता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे रेडिएटर की तो इसमें उनचालीस एच सेगमेंट के हिसाब से ये बड़ा सा रेडिएटर कंपनी ऑफ़र करती है, जो ज़्यादा हवा मात्रा में इंजन को जा सके और कूल करने के लिए सबसे बेस्ट बेंचो कंपनी इसमें इनबिल्ड कर कंपनी देती है, जो सबसे खास है। इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे पंप की तो बॉस का थ्री लाइन पंप मिल जाता है, जो four stroke natural aspirated वाले इंजन के साथ आता है। और इस ट्रैक्टर की बेहतर आई के हिसाब से बात करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलते हैं सिंगल डीजल फ़िल्टर, जो इस ट्रैक्टर को खास बनाता है। अब इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे इंजन की तो ये उनचालीस एच सेगमेंट में एक सौ बहत्तर न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस कर देता है, जो इस श्रेणी में सबसे ज़्यादा 35.6 इसमें पीटीओ पावर दिए होते हैं और पैंसठ लीटर के फ्यूल टैंक दिए होते हैं महिंद्रा द्वारा इस ट्रैक्टर में। इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे तो यह है महिंद्रा के तरफ़ से आने वाला महिंद्रा यूवो टेक प्लस 405 DI, जो रोटावेटर और ट्रॉली के लिए सबसे स्पेशल महिंद्रा द्वारा लॉन्च किया गया है। इस ट्रैक्टर की लुक्स की बात करेंगे तो आगे से आपको क्रोम फिनिश जाली टाइप के आपको जाली मिल जाते हैं, जो इंजन को बेहतर हवा दे सके और इंजन ज़्यादा देर तक काम करने में सक्षम रहे। इस ट्रैक्टर की अगर हम ब्रांडिंग की बात करेंगे तो महिंद्रा चार सौ पाँच डी आई का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है, जो और भी इस ट्रैक्टर को खास बनाता है लुक की मामले की अगर हम बात की जाए तो। और दाएँ, दाहिने तरफ़ की तो बात कर ली और बाएँ तरफ़ की अगर हम बात करेंगे तो महिंद्रा ईवो टेक प्लस 405 का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है और साथ ही में डुअल क्लच का ऑप्शनल भी इस ट्रैक्टर में देखने को मिल जाता है, जो सिंगल क्लच ऑप्शनल के साथ भी आता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम टायरों की बात करेंगे फ्रंट टायर की तो अपोलो की कंपनी एफ़ एक्स एट अठारह यानी आठ अठारह के टायर दिए होते हैं, जो ये चिकनी और किसी भी मिट्टी में चलने के लिए ये ग्रिप सबसे ज़्यादा मिलता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम पीछे की टायरों की बात करेंगे तो इसमें तेरह छः अट्ठाईस के टायर जेके कंपनी इसमें इनबिल्ट कर देती है कंपनी, जो सबसे दानेदार और खरा गोटी इसमें लगे होते हैं। इस ट्रैक्टर के रियर एक्सल की अगर हम बात करेंगे तो ये हैंडी में सटाकर कंपनी देती है। हैंड में जो ये रियर एक्सल कदवा के समय में और पानी के समय में किसी भी कचरे में ना फंसे और रियर एक्सल अच्छे तरह से ये काम कर पाए। इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे फुट स्टेपर की तो इसमें लोहे के फुट स्टेपर दिए होते हैं जो इंजन से ये अटैच रहता है। और प्लेटफॉर्म की बात करेंगे तो काफ़ी सपाट प्लेटफॉर्म देखने को मिल जाता है जो और भी इस ट्रैक्टर को खास बनाता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तो डिजिटल टाइप के आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाता है, जो सर्विस रिमाइंडर और पार्किंग बैटरी और सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को आपको मिल जाते हैं। नंबर्स ऑफ़ गियर की बात करेंगे तो चार प्लस पीछे का गियर देखने को मिल जाता है, जो ट्रांसमिशन की अगर हम बात करें तो 15 प्लस तीन के गियर इसमें दिए होते हैं, जो और भी ज़्यादा इस श्रेणी को खास बनाता है। इस ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे ब्रेकिंग की तो इसमें आपको ओ आई इमर्सिट्स वाले ब्रेक मिल जाते हैं, जो मल्टी डेस्क ब्रेक के साथ आता है, जो ये लो मेंटेनेंस के लिए सबसे बेस्ट है। और यहाँ पे अगर हम बात करेंगे हाई लो गियर की तो इसमें मीडियम हाई लो गियर मिल जाता है और साथ में आपको इंडिपेंडेंट पीटीओ लीवर मिल जाते हैं, जैसे सोचे कि बिना क्लच को छुए आप ट्रैक्टर को ड्राइव कर सकते हैं और पीछे के चालित यंत्र को बड़े आसानी के साथ चलाएंगे। और यहाँ पे फोर व्हील टू ड्राइव का ऑप्शनल देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप रास्ते पर ले जाते टाइम टू व्हील से चला सकते हैं और खेत में काम करें तो फोर व्हील ड्राइव का आनंद ले सकते हैं, जो और भी पावर को इन्हेंस कर देता है। दोस्तों यह ट्रैक्टर की अगर हम बात करेंगे क्लच की तो इसमें आपको सिंगल क्लच और डबल क्लच का ऑप्शनल भी मिल जाता है, जो दो वेरिएंट के साथ आता है। और यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर डिजिटल टाइप के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाते हैं। और ये रहा टर्निंग रेडिएशन, जो काफ़ी बढ़िया है इसका टर्निंग रेडिएशन इस ट्रैक्टर की। और ये 2000 रेटेड आरपीएम पर ये पावर जनरेट करता है अपना। दोस्तों अब इस ट्रैक्टर को अगर हम बंद कर लेंगे तो यहाँ पे कट ऑफ लीवर दिए होते हैं और साथ ही में इस ट्रैक्टर को पीछे चलता है। और यहाँ पर हम बात करेंगे टॉपलिंग की, तो यहाँ पे सिंगल ये डीजल सिंगल टॉपलिंग पॉइंटेज मिल जाते हैं और यहाँ पे epi रिडक्शन वाला प्लेनेटरी रिडक्शन देखने को मिल जाता है, जो और भी ये पावर बनाता है रोटावेटर और, और ट्रॉली के लिए सबसे इंडियन ट्रैक्टर इंडस्ट्रीज में ये बेस्ट रियर एक्सल होते हैं। इसके अगर हम पीटीओ पावर की बात करेंगे तो महिंद्रा द्वारा ये पहला ऐसा ट्रैक्टर है जो उनचालीस एचपी के सेगमेंट में छत्तीस एचपी का पीटीओ पावर मिलता है। इसमें सिंगल पॉइंट आपको टॉपलिंग मिल जाता है, जो सॉफ्ट और नरम हार्ड मिट्टी जमीन में एक से ही बड़े आसानी के साथ काम कर सकते हैं। इस ट्रैक्टर के लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात करेंगे तो।